पुरानी से पुरानी चोट मोच का दर्द जो किसी दवा से सही नहीं हो रहा है, एक बार में सही हो जाएगा। ऐसी चोट जो सही तो हो गई है पर दर्द नहीं जा रहा है, मोच में आराम है, सूजन नहीं जा रही है, वो भी सही हो जाएगा। तीन पौधों की जानकारी देने वाला हूँ, बड़ी आसानी से सभी के यहाँ मिल जाएंगे, कोई पैसा खर्च नहीं होगा और आराम मिलेगा ही मिलेगा। आयुर्वेद में लंबे समय से इन पौधों का प्रयोग चोट मोच के इलाज में किया जाता रहा है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। पहली बार अगर आप हमारे चैनल पर आए हैं तो हमें सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करके शेयर ज़रूर करें। तो चलिए मैं उन पौधों को पहले दिखाता हूं, फिर बताएंगे कि आप उन्हें चोट मोच के लिए यूज कैसे करेंगे। चोट मोच के दर्द का सबसे पहले घरेलू उपाय हम बताएंगे। जैसे आपके कोई चोट आ गई है, मोच आ गई है या बांट आ गई है, खरोंच नहीं आई है, घाव नहीं बना है, लेकिन दर्द है उसमें, तो ये पौधा, इस पौधे का जो फल है वो आपके काफ़ी काम आएगा। आप सभी जानते ही होंगे, पहचान गए होंगे आप। आपके यहाँ इसे किस नाम से जानते हैं कमेंट में हमें एक बार बता दें। हमारे यहाँ इसे बैगन कहते हैं, ब्रिंजल अंग्रेजी में बोला जाता है, भाटा भी बोला जाता है। तो इसका आपको जो है इस तरीके का पका हुआ फल लेना है। अगर आप शहरों में रहते हैं तो सब्जी मंडी में जाइए और जिस बैगन के अंदर बीज हों ऐसा थोड़ा पका हुआ हार्ड बैगन जो है आपको लेके आना है। और यही बैगन आपके मोच के दर्द को, चोट के दर्द को खींच देगा। पुराने ज़माने से लेकर आज तक हमारे बुज़ुर्ग इसका प्रयोग अपने घर पर किसी भी तरह की चोट मोच के लिए करते आए हैं। इसका प्रयोग कैसे करना है आप में से बहुत सारे लोग जानते भी होंगे, और जो नहीं जानते तो वीडियो में मैं आगे चलकर इसका प्रयोग आपको दोबारा से बता दूंगा। शुरू में ही मैंने आपसे कहा था कि मैं जो पौधे बताने वाला हूं वो सबसे सरल हैं, बड़ी आसानी से मिल जाते हैं। अब ये जो पौधा है लगभग हर व्यक्ति से जानता होगा, लेकिन चोट मोच में ये कितना काम आ सकता है ये वही जानता है जिसने इसे कभी यूज़ किया है। ये है एलोवेरा, घृत कुमारी, ग्वार पाठा। अगर आपके कोई बांट आ गई है, बांट तो जानते ना, जैसे अचानक से खिंचाव आ जाता है, कोई नस खिंच गई है या कहीं उल्टा सीधा पैर पड़ गया है, मोच आ गई है, या फिर हड्डी में पुराना दर्द है, पुरानी चोट लगी थी, हवा चलने लगी, दोबारा से दर्द उठाया है, इस तरह की प्रॉब्लम अगर आ गई है तो एलोवेरा और इसकी ये पत्ती आपके लिए बहुत ही अच्छा उपाय है। इसकी आपको कुछ नहीं करना, पुराना सा पौधा खोजना है, बड़ा सा पौधा अगर मिल जाए तो वो ज़्यादा बढ़िया है। और इसकी एक इस तरह की पुरानी जो है लीफ आपको ले लेनी है और ये लीफ ही आपके चोट मोच के दर्द को सही करेगी। तरीका सेम रहेगा इसका भी जो बैगन का है, लेकिन तरीका बाद में बताएंगे।
बस एक पत्ती हम इसमें से निकाले लेते हैं और अपना तीसरा पौधा आपको पहले दिखाते हैं।
कोई पुरानी चोट है,
दर्द सही ही नहीं हो रहा है, चोट सही हो गई है लेकिन ज़िद्दी दर्द है, चलने फिरने में भी कभी कभी प्रॉब्लम हो जाती है, कभी सही होता है कभी दर्द देता है, तो उसके लिए इस पौधे का प्रयोग किया जाता है। एक बार अच्छे से पहचान लें, कटीला पौधा है, कैक्टस है। राजस्थान या जो हमारे आ, सड़क किनारे ऐसी जगह है जहाँ पानी कम होता है, उस जगह पर ये आपको रोड साइड मिल सकता है। इसका वैज्ञानिक नाम हम जो है लिख कर बता देंगे। आ, लोकल में हमारे यहाँ से नागफनी बोला जाता है, आपके यहाँ क्या बोला जाता है कमेंट में मुझे बताइएगा। तो जैसे आपकी कहीं चोट लगी है तो आपको कहना कुछ नहीं है, इसमें से एक लीफ जो है इसकी तोड़ लेनी है बड़ी सावधानी के साथ। इसे मुझे काटना पड़ेगा क्योंकि ये मजबूत है। इस तरीके से इसकी हम जो एक लीफ निकाल।
तो पुराने से पुरानी चोट मोच के दर्द को दूर करने वाली ये जो चीज़ें हैं हमने इकट्ठी कर ली हैं, एलोवेरा के पत्ते, एक पका हुआ बैगन और जो चोट या दर्द लंबे समय से परेशान कर रही है उसके लिए ये नागफणी की पत्ती। अब देखिए इसे यूज़ करना बहुत सरल है, लेकिन उसे ध्यान से देख लीजिएगा। पुराने ज़माने में तो आग होती थी लकड़ी और कंडे की, तो उनमें इन्हें भून लिया जाता था, जैसे आलू भूनते हैं ना वैसे। लेकिन अभी हम इसे गैस पे कैसे तैयार करेंगे, तो ये नागफणी जो दिख रही है ना, इसमें कांटे होते हैं। सबसे पहले हम इन्हें जला लेंगे क्योंकि ये हमारे बार बार चुभ जाएंगे, बारीक होते हैं, तो थोड़ा सावधानी रखिएगा। ये जो हमने आपको आयुर्वेदिक चीज़ें जो बता रहे हैं ना चोट और दर्द के लिए, ये सिस्टम पे काम करती हैं। एक बार अगर आपकी चोट और दर्द सही हो गया ना, जीवन में दोबारा होने का नहीं है। तो धीमी आग पर धीरे धीरे चारों तरफ से इसे हम भूनेंगे, जिससे इसमें आगे की प्रक्रिया आप देखिए। इसी तरीके से आप एलोवेरा को भी भून सकते हैं और ऐसे ही आपको बैगन को भूनना है। तीनों को समान मात्रा में ही भूना जाता है, लेकिन ये चीज़ हम सिर्फ आपको नागफणी पे करके दिखाएंगे क्योंकि ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है। तो इस पत्ती को हम जब तक ये इस तरीके से फूल लेना लगे तब तक भूनेंगे ऐसे। देखिए ये भुन गई आपकी। अब इसे थोड़ा ठंडा होने देना है दो मिनट। इसके बाद इसे इस तरीके से काटना है और इसे बीच में से आप जो है ऐसे करके फाड़ लीजिए ऐसे, ये फट जाएगा अपने आप, परत बन जाएंगी जैसे पराठे की बन जाती है ठीक वैसे ही ऐसे। ये लीजिए, ऐसे ही एलोवेरा फट जाएगा और ऐसे ही आपको जो है बैंगन फाड़ लेना है। अब आपको अपने किचन में से एक चीज़ लेके आनी है और वो है ये टर्मरिक हल्दी।
इसे इस पर छिड़कना है, भुरकना है थोड़ा सा आधा चम्मच। और इसके बाद ऐसे करके जहाँ पर आपकी चोट लगी है, मान लीजिए आपके हाथ में है या पैर में है, जैसे मेरे यहाँ चोट है, ये बांट आ गई है, मोच आ गई है, तो इसे ऐसे रखिए और ऊपर से सूती पट्टी बांध दीजिए। 24 घंटे रखिए, आराम मिल जाएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर।